Hello friends, welcome to YouTube channel 4apki Success. Good morning, मैं निहारिका सैनी। चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं लसिका परिसंचरण तंत्र यानी कि Human Lymphatic System के बारे में यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं। इसके पिछले वीडियो में हमने ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ा था और इसका जो सेकंड पार्ट था लसिका परिसंचरण तंत्र, वो आज यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले इसकी थ्योरी हम यहाँ पर पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे और थ्योरी पार्ट कंप्लीट होने के बाद में इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम के लिए, जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पर हम सोल्व करेंगे। ओके, इसकी थ्योरी कंप्लीट होने के बाद में। और देखिए आपको वीडियो को एंड तक पूरा देखना है, कंप्लीट देखना है, क्योंकि आने वाली सभी एग्जाम में डेफिनेटली आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको वीडियो को एंड तक पूरा देखना है। वीडियो अगर पसंद आता है तो उसको लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और कमेंट ज़रूर करना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं कि यहाँ पर हम क्या क्या पढ़ने वाले, क्या क्या यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम पढ़ेंगे लसिका क्या है, what is lymph. Lymph के बारे में पढ़ेंगे, लसिका क्या होती है। उसके बाद में डिस्कस करेंगे लसिका केशिकाओं के बारे में, इनकी जो लिम्फ कैपिलरीज होती हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। थर्ड यहाँ पर पढ़ेंगे हम लसिका वाहिनियों के बारे में, यानी कि लिम्फ वेसल्स के बारे में। उसके बाद में डिस्कस करेंगे लसिका गांठें यानी कि लिम्फ नोड्स के बारे में। उसके बाद में पढ़ेंगे लसिका अंग और सबसे लास्ट में यहाँ पर हम बात करेंगे लसिका तंत्र के कार्य क्या होते हैं, क्या क्या काम करती है लिम्फ यानी कि लसिका। तो इन सभी पॉइंट्स को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम पढ़ेंगे लसिका क्या होती है। चलिए तो देखते हैं इसके बारे में। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपके लिए डायग्राम भी रखा है यहाँ पर लसिका का। तो यहाँ पर इससे हम समझते हैं कि लसिका क्या होती है। तो देखिए हमारा जो हार्ट होता है, हृदय होता है, तो हृदय से हमारी दो प्रकार की नलिकाएं निकलती हैं, एक तो ब्लू और दूसरी कौन सी होती है रेड। रेड कलर की जो नलिका होती है वो उसको धमनी कहते हैं, आर्टरीज कहते हैं, और जो ब्लू कलर वाली नलिका होती है उसको सीरा बोलते हैं, वेंस बोलते हैं। ओके, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं डायग्राम में, यहाँ पर जो आपको रेड और ब्लू के अलावा तीन तीसरी आपको यहाँ पर नलिका दिखाई दे रही है ग्रीन कलर वाली। तो देखिए ग्रीन कलर वाली जो नलिका होती है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाली आपकी कौन सी है, ग्रीन नलिका, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस ग्रीन नलिका को ही क्या कहते हैं, लिम्फ कहते हैं, लसिका कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर याद रखना है कि हमारी जो लिम्फ होती हैं, लसिका होती हैं, वो केवल सीराओं से ही निकलती हैं, वेन से ही निकलती हैं, आर्टरी से नहीं निकलती हैं। जो हमारी लिम्फ होती हैं, लसिका होती हैं, वो केवल सीराओं से ही निकलती हैं। आपको नोट करके चलना है यहाँ से। तो देखिए जब भी हमारी वेंस में कोई होल हो जाता है, जब आंतरिक चोट लगती है तो क्या होता है, हमारी सीरा में छोटा सा एक होल हो जाता है, छेद हो जाता है। तो इस छेद से क्या होता है, जो ब्लड होता है, रक्त होता है, वो पास होने लगता है, गुजरने लगता है, जो कि कहाँ पर जाके बहने लगता है, जो ग्रीन नलिका यानी कि हमारी जो लिम्फ होती है वहाँ पर बहने लगता है हमारा ब्लड। जब हमारा छेद हो जाता है तो उससे जो ब्लड निकलता है सीरा से, वो कहाँ पर बहने लगता है, वो ग्रीन नलिकाओं में बहने लगता है, हमारे लिम्फ में बहने लगता है।
और देखिए हमारा जो ब्लड होता है, रक्त होता है, उसमें बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं। For example plasma, platelets, RBC, WBC, protein, ये सभी कंपोनेंट्स हमारे ब्लड में पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको याद रखना है, हमारे लिम्फ में केवल क्या बहता है, प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी ही बहते हैं। हमारे जो लसिका होती है, लिम्फ होती है, उसमें केवल प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी ही आ पाते हैं, क्योंकि जो हमारा होल होता है, जो सिरा में होल हो जाता है, छेद हो जाता है, वो बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है, इसलिए उसमें से केवल प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी आ पाते हैं। तो ये आपको यहाँ पर नोट करके चलना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर हमने बात की है लसिका क्या होती है, आपको समझ में भी आ गया होगा कि क्या होती है लसिका। यहाँ पर आप ग्रीन कलर वाली जो नलिकाएं देख रहे हैं, ये आपके होती हैं लसिका होती हैं, लिम्फ होती हैं। अब चलिए थोड़ा सा यहाँ पर इसकी परिभाषा देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रुधिर वाहिनियों यानी कि ब्लड वेसल्स एवं ऊतकों के मध्य रिक्त स्थान के एक रंगहीन स्वच्छ तरल पदार्थ पाया जाता है, जिसे क्या बोलते हैं, लिम्फ कहते हैं, लसिका कहा जाता है। रुधिर प्लाज्मा रुधिर कोशिकाओं की पतली दीवार से छनकर ऊतक कोशिकाओं के संपर्क में आ जाता है। इस छने हुए द्रव को ही ऊतक द्रव यानी कि टिश्यू फ्लूइड कहा जाता है। तो ये आपका होता है लसिका यानी कि लिम्फ। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिम्फ की बात की है, लसिका की बात की है, तो इसके कुछ पॉइंट्स यहाँ पर हम देखते हैं। तो देखिए लसिका में लाल रक्त कणिकाएं यानी कि जो आरबीसी और हीमोग्लोबिन अनुपस्थित होता है। जो हमारा लिम्फ होता है, लसिका होती है, वहां पर आरबीसी और हीमोग्लोबिन अनुपस्थित होता है, जबकि श्वेत रक्त कणिकाएं यानी कि जो डब्ल्यूबीसी होती हैं वो क्या होती हैं, अधिक मात्रा में पाई जाती है। जो भी मैंने आपको बताया, जो हमारी ग्रीन कलर की नलिकाएं होती हैं जिसको लिम्फ कहा जाता है, तो उनमें केवल प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी ही बहते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देखिए इसमें ऑक्सीजन तथा पोषक पदार्थों की मात्रा रक्त की अपेक्षा कम होती है तथा CO2 एवं उत्सर्जी पदार्थों की मात्रा अधिक पाई जाती है किसमें, लसिका में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए जल उत्तकी द्रव वाहिकाओं में एकत्रित हो जाता है, तब इन वाहिकाओं को लसिका वाहिका कहते हैं, यानी कि लिम्फ वेसल्स इसको कहा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए लसिका कोशिकाएं लसिका तथा रुधिर के मध्य भोज्य पदार्थ, गैस, हार्मोन्स आदि के प्रसार के माध्यम से कार्य करती हैं। अंत में लसिका वाहिकाएं संयुक्त होकर के वृक्षीय वाहिनी तथा दाहिनी लसिका वाहिनी का निर्माण करती हैं, जो कि सीरा तंत्र से जुड़ी होती हैं, यानी कि वेन सिस्टम से जुड़ी हुई होती हैं। जो आपकी लिम्फ होती हैं, लसिकाएं होती हैं, वो कहाँ से निकलती हैं, कहाँ से जुड़ी होती हैं, तो वो सीरा से जुड़ी हुई होती हैं, वेन से जुड़ी हुई होती हैं। चलिए आगे देखते हैं।
आगे यहाँ पर हम बात करेंगे लसिका अंग के बारे में। जो लिम्फ ऑर्गन होते हैं आपके कौन कौन से होते हैं, तो यहाँ पर आपको चार ऑर्गन्स इसमें डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आपका यहाँ पर है लसिका पुटक, इसको लसिका पुटक बोलते हैं। सेकंड यहाँ पर है टॉन्सिल। थर्ड यहाँ पर आपका है कौन सा, लिम्फ ग्लैंड, कौन सी होती है, लिम्फ ग्लैंड है। फोर्थ यहाँ पर आपका है प्लीहा यानी कि स्प्लीन। तो ये लसिका अंग यहाँ पर चार प्रकार के होते हैं, ये आपको यहाँ पर दिए गए हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो आपके लसिका अंग हैं जो कि चार प्रकार के हैं, ये कहाँ कहाँ पर उपस्थित होते हैं। तो देखिए जो पहला आपका है लसिका पुटक, ये आपका आंतों की श्लेष्म जो झिल्ली होती है वहां पर स्थित होता है, उपस्थित होता है। कहाँ पर, आंतों की श्लेष्म स्तर पर ये पाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका है टॉन्सिल। टॉन्सिल की हम बात करें तो आपकी जो ग्रसनी होती है, फेरिंग्स होती है, उसकी श्लेष्म झिल्ली में स्थित होता है कौन सा, टॉन्सिल। अब ये क्या काम करता है टॉन्सिल, तो ये लिम्फोसाइट्स का निर्माण करता है, डब्ल्यूबीसी का निर्माण करता है। थर्ड यहाँ पर हम बात करेंगे लिम्फ ग्लैंड्स के बारे में। तो देखिए ये कहाँ पर पाई जाती हैं, तो ये वृक्ष गुहा में दोनों फेफड़ों के मध्य स्थित होती हैं। कौन सी, लिम्फ ग्लैंड्स। और ये क्या काम करती हैं, तो ये भी लिम्फोसाइट का निर्माण करती हैं, डब्ल्यूबीसी का निर्माण करती हैं। फोर्थ यहाँ पर हम बात करेंगे प्लीहा यानी कि स्प्लीन के बारे में। तो देखिए यह आमाशय के फटिक भाग तथा डायाफ्राम के मध्य स्थित होते हैं। कौन, स्प्लीन यानी कि प्लीहा, और ये भी लिम्फोसाइट का निर्माण करती हैं, डब्ल्यूबीसी का निर्माण करती हैं। तो ये हमने बात की यहाँ पर लसिका अंग के बारे में, लिम्फ जो ऑर्गन होते हैं उनके बारे में यहाँ पर हमने बात कर ली है। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, इनको हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो देखिए लसिका वाहिनियों यानी कि लिम्फ वेसल से संबंधित अंगों को लसिका अंग कहते हैं। जो लसिका वाहिनियां हैं उनसे संबंधित जो ऑर्गन होते हैं, अंग होते हैं, उनको ही लसिका अंग कहते हैं, लिम्फ ऑर्गन कहा जाता है। इसमें लिम्फोसाइट यानी कि डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है, जो शरीर को रोगों से लड़ने के लिए प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करती है। ओके, अब यहाँ पर देखिए लसिका गांठें, प्लीहा, थाइमस यानी टॉन्सिल या जो यानी कि जो आपकी लिम्फ ग्लैंड्स होती हैं, ग्रंथियां होती हैं, वो यहाँ पर टॉन्सिल आदि क्या होती हैं, लिम्फोसाइट का निर्माण करती हैं, जो बाहरी पदार्थों, जीवाणु आदि से क्या करती हैं, शरीर की सुरक्षा हेतु कार्य करती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको पॉइंट दिया गया है, आहार नाल में वसा पाचन के फलस्वरूप बने वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल रुधिर वाहिना यानी कि वाहिकाओं में न जाकर के लैक्टियल्स द्वारा लसिका तंत्र में पहुंचते हैं। तो देखिए हमारा जो आहार नाल होता है उसमें जब वसा का पाचन होता है, डाइजेशन होता है, उसके बाद में जो वसा अम्ल और ग्लिसरॉल बनते हैं वो रुधिर में न जाकर के कहाँ पर जाते हैं, वो लैक्टियल्स द्वारा कहाँ पर जाते हैं, लसिका तंत्र में जाते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम में पहुंच जाते हैं। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो फैट होता है, वसा होता है, वो हमारे ब्लड में नहीं जाता है। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिए गए हैं लसिका के कार्य की जो लसिका होता है, लिम्फ होता है, ये क्या का कार्य करता है, क्या काम करता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर है जल का अस्थायी संचय। क्या करता है? जल का अस्थायी संचय करता है। शरीर में प्रवेश करने वाले जल के लिए लसिका वाहिनियां अस्थायी क्या करती है? संचय कर, यानी कि संचय करने से रोकते हैं। जलाशय का कार्य करती है कौन? यानी कि जो लसिका होती है, लिम्फ होती है, वो जलाशय का काम भी करती हैं। सेकंड यहाँ पर पॉइंट आपका है अधिकतम जल का अवशोषण। क्या करती हैं? अधिकतम जल का अवशोषण करती हैं। उत्तक द्रव से जल की अधिशेष मात्रा को हटाकर लसिका उसे रुधिर परिसंचरण में भेज देती है, डाल देती है। थर्ड यहाँ पर आपका है कौन सा? संक्रमण से सुरक्षा करती हैं। कैसे करती हैं? लसिका में मौजूद लिम्फोसाइट्स रोगाणुओं को नष्ट कर संक्रमण से मनुष्य की सुरक्षा करते हैं। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं कि लसिका क्या क्या कार्य करती है। नेक्स्ट और चलते हैं हम, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपका है दीर्घाणुओं का परिवहन। और क्या करती हैं? दीर्घाणुओं का परिवहन करती हैं। किस प्रकार से करती हैं? तो देखिए लसिका द्वारा बड़े बड़े अणुओं जैसे प्रोटीन, हार्मोन आदि को रुधिर परिसंचरण में ले जाकर डाला जाता है, क्योंकि ये अणु रुधिर कोशिकाओं की भित्तियों को भेद नहीं पाते हैं, अतः ये अणु सीधे रुधिर परिसंचरण में नहीं पहुंच पाते हैं। आपका नेक्स्ट यहाँ पर आपका है वसा का परिवहन। जो लिम्फ होती, लसिका होती है, वो क्या करती हैं? वसा का परिवहन करती हैं। किस प्रकार से करती हैं? तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए वसा का परिवहन लसिका के द्वारा ही होता है, लिम्फ के द्वारा ही होता है। आहार नाल में वसा के पाचन के पश्चात वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल ये रुधिर वाहिनियों में न जाकर के लैक्टियल में आते हैं, वहां से कहाँ भेज दिए जाते हैं? लसिका तंत्र में भेज दिए जाते हैं, पहुंचा दिए जाते हैं। तो ये कार्य कौन करता है? लिम्फ करता है, लसिका के कार्य ये होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर हम लसिका एवं रुधिर के अं-, के बीच में अंतर जो होता है, डिफरेंस होता है, उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने पढ़ा है, इसके पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था रुधिर परिसंचरण तंत्र के बारे में, यहाँ पर हमने बात की है लसिका परिसंचरण तंत्र के बारे में। तो इन दोनों के बीच में क्या क्या अंतर होता है उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे रुधिर यानी कि ब्लड के बारे में। तो देखिए यह गहरे लाल रंग का तरल संयोजी ऊतक होता है। रुधिर में लाल रक्त कणिका यानी कि आरबीसी उपस्थित होती हैं। इसमें प्रोटीन की मात्रा एवं न्यूट्रोफिल की संख्या अधिक होती है। यानी कि जो ब्लड होता है, रुधिर होता है, उसमें प्रोटीन और न्यूट्रोफिल की मात्रा जो होती है वो अधिक पाई जाती है। रुधिर में फाइब्रिनोजिन की मात्रा अधिक होने से रक्त का थक्का आसानी से बन जाता है। तो ये सभी क्या किसमें होते हैं? रुधिर में होते हैं, ब्लड में होते हैं ये ये सभी कार्य। अब यहाँ पर हम बात करेंगे लसिका यानी कि लिम्फ के बारे में। तो देखिए यह छना हुआ रुधिर एवं रंगहीन ऊतक होता है। कौन? लसिका। लसिका में लाल रक्त कणिकाएं यानी कि आरबीसी अनुपस्थित होती हैं, यानी कि जो रेड ब्लड सेल होती हैं वो नहीं पाई जाती हैं कहाँ पर? लसिका में। नेक्स्ट यहाँ पर आपका पॉइंट है प्रोटीन्स की मात्रा कम एवं लिम्फोसाइट की संख्या सर्वाधिक होती है।
आपकी जो लिम्फ होती है, यानी कि जो सीराओं में जो छेद होता है, होल होता है, उसमें से ओनली क्या निकल पाता है, उसमें से ओनली प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी ही निकल पाते हैं। इसलिए आपकी जो लिम्फ होती है उसमें ये दो ही एलिमेंट होते हैं, दो ही ये पदार्थ होते हैं, कौन कौन से, प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपका है लसिका में फाइब्रिनोजन की मात्रा कम होने से रक्त के थक्के जमने की शक्ति इसमें निहित होती है, यानी कि कम हो जाती है, क्योंकि इसमें क्या नहीं होता है, इसमें फाइब्रिनोजन की मात्रा बहुत ही कम होती है। तो ये हमने यहाँ पर बात की है रुधिर और लसिका के बीच में क्या-क्या अंतर होता है। ओके, लास्ट में यहाँ पर मैंने फिर से आपके लिए डायग्राम रखा है, तो यहाँ से आप अच्छे से इसके बारे में समझ सकते हैं। आप हमारा जो हृदय होता है, हार्ट होता है, वहाँ से दो प्रकार की नलिकाएं निकलती हैं, एक ब्लू कलर वाली होती है, दूसरी रेड कलर वाली होती है। ब्लू जो होती है आपकी वेंस होती है, सीरा होती है, रेड जो होती है आपकी वो धमनी होती है, आर्टरीज होती है। इसके अलावा तीसरी यहाँ पर आपको जो नलिका दे रखी है वो आपकी होती है कौन सी, ग्रीन वाली जो आपको नलिका यहाँ पर दे रखी है वो आपकी क्या होती है, लिम्फ होती है, लसिका इसको कहा जाता है। और जो लसिका होती है वो कहाँ से निकलती है, तो वो केवल सीराओं से ही निकलती है। कहाँ से निकलती है, ओनली वेंस से ही जो आपकी लिम्फ होती है वो निकलती है। और लिम्फ में कौन कौन से पाए जाते हैं, तो इसमें केवल प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी उपस्थित होते हैं आपके लिम्फ यानी कि लसिका में। तो ये सभी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ओके, तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। आज यहाँ पर हमने आपका जो आपका कौन सा है यहाँ पर लसिका परिसंचरण तंत्र यानी कि ह्यूमन लिम्फेटिक जो सिस्टम है उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस कर लिया, अच्छे से पढ़ लिया इसके बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो प्लीज़ अपने सभी दोस्तों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना और लाइक ज़रूर करना। ओके, अब इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से वो सभी हम यहाँ पर कल यहाँ पर सोल्व करने वाले हैं। तो अच्छे से आपको रक्त परिसंचरण तंत्र और लसिका परिसंचरण तंत्र इन दोनों पार्ट्स को अच्छे से पढ़ के आना है, समझ के आना है, ताकि कल के क्वेश्चन का आंसर आप इजीली लगा पाएँ। तो आपको अच्छे से यहाँ पर पढ़ के आना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करना है और शेयर ज़रूर करना है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.